नरेश चंद्र आर्य, कहाँ से? हरियाणा। इन्होंने सवाल पूछा है कि हमारे रामपाल महाराज है, मैं उनका शिष्य हूं, वो सभी भक्तों को दुखों से दूर रखना चाहते हैं और भक्ति करने से सभी दुखों से इंसान दूर होता है, तो क्या ये संभव नहीं है? मुझे लगता है इस सवाल का जवाब तो आपने खुद ढूंढना चाहिए। रामपाल महाराज की भक्ति करने से या फिर उन्होंने कहा उस ढंग की भक्ति करने से हर व्यक्ति अगर सुखों से दूर होता है, क्या यह सच्चाई है? ढूंढ कर देखिए, अपने खुद से शुरुआत कीजिए। आप तो खुद भक्त हो, क्या आप सुखी बने हो? आपके घर के लोग सुखी हैं? जो बाकी भक्त रामपाल जी के साथ में आपके साथ में जुड़ गए हैं, क्या वे सुखी हैं? बारीकी से देखिए, ऑब्जर्व कीजिए, आपका जवाब आपको मिल जाएगा। कोई भी व्यक्ति भगवान की भक्ति करने से या किसी भी प्रकार की भक्ति करने से सुखी नहीं बन सकता है। अभी आपको किस्सा सुनाऊं, ये जो हमारे भक्ति के परिणाम क्या हुए। हम हजारों सालों से भक्त हैं। मुझ जैसी बात करने वाले हमारे देश में दो प्रतिशत भी लोग नहीं हैं। हमारे पूरे देश का विचार करेंगे तो नब्बे परसेंट के ऊपर, मैंने तो बहुत कम परसेंटेज आपको कह रहा हूं, सभी भक्त लोग हैं। कुछ लोग रामपाल के भक्त हैं, कुछ लोग डायरेक्ट भगवान के भक्त हैं, कुछ लोग अलग-अलग बाबाओं के भक्त हैं। हमारे देश में नब्बे परसेंट लोग कम से कम भक्त लोग हैं। सभी कोई ना कोई भक्ति करते हैं। कोई मंदिरों में जाकर भगवान की भक्ति करते हैं, अपने अपने भगवान की भक्ति करते हैं, अल्लाह की करते हैं, मस्जिद में जाकर, गिरजाघर में जाकर यीशु की करते हैं। तो हमारे देश की तो हर समस्या छूटनी चाहिए। भारत तो बहुत सुखी देश बनना चाहिए है। हमारे देश में उनतीस परसेंट लोग दरिद्रता सीमा रेखा के नीचे हैं, यानी जिनका पेट आधा अधूरा भी ठीक ढंग से भरता नहीं, ऐसे लोगों की संख्या उनतीस परसेंट है, यानी करीबन तीस चालीस करोड़। और हमारे देश में गरीब जिसे कहते हैं, इंटरनेशनल स्तर पर जिसको गरीब कहा जाता है, वो गरीबी की रेखा 69% के आसपास के लोग हमारे देश में गरीब लोग हैं और सबसे ज्यादा भक्ति हमारे देश में है। तो गरीबी और आपने कहा सुखी होना, ये दोनों साथ में चलता है। बेगर्स की संख्या हमारे देश में कितनी है? भिखारियों की। ये भिखारी भी सुखी है, भीख मांगते हैं जगह जगह पर। भिखारियों की संख्या लाखों में है, शायद 1 करोड़ तक होगी, उसकी कोई गिनती हमने ठीक ढंग से की नहीं है। फिर भी आप कह रहे हैं कि भक्ति से लोग सुखी होते हैं। अलाउद्दीन खिलजी शायद बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में आया। सोमनाथ का मंदिर बहुत जागरूक था। वो सोमनाथ का मंदिर लूटने के लिए आया था, क्योंकि वहां सोमनाथ के मंदिर में बहुत सोना था, उसने काफी सोना था, उसे सोना लूटना था, इसलिए वो आया था। उसको कोई मंदिर लूटने में कोई रुचि नहीं थी, सोना लूटने में रुचि थी। जानते हो क्या हुआ? उसने जितना सोना सोचा था उससे कई गुना ज्यादा सोना उसे मिला, क्योंकि आसपास के बड़े-बड़े महाजन लोग थे, साहूकार लोग थे, जिनके पास बहुत बड़ा धन था। उनमें सोमनाथ मंदिर के बारे में यह मान्यता थी कि सोमनाथ मंदिर जागृत है, वहां के भगवान जागृत है, वहां तो ये अलाउद्दीन खिलजी आ ही नहीं सकता, भगवान के सामने कुछ कर नहीं सकता। इसलिए आसपास के बड़े-बड़े महाजनों ने अपने सब सोने का धन लेकर उस मंदिर में आकर बैठे और भक्ति करते बैठ गए। भक्ति शुरू थी और सब लोग सुखी हो गए, क्योंकि आने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने कई लोगों की गर्दनें काट दी, तो इसलिए वो सुखी हो गए, डायरेक्ट स्वर्ग में चले गए क्योंकि मंदिर में मारे गए। और जो बचे वो इसलिए सुखी हुए क्योंकि उनके पास सोना बचा नहीं, सब अलाउद्दीन खिलजी लेके गए। ये जो वर्णन मैं आपको सुना रहा हूं, ये वीदा सावरकर इन्होंने लिखकर रखा वर्णन है। ये हमारे भक्ति का सुख है। तो कैसे भक्ति से सुख प्राप्त होगा? स्वामी विवेकानंद कहते थे, इस देश की सबसे बड़ी समस्या दरिद्रता दूर करना, ये समस्या है।
और ये समस्या हमें अगर दूर करनी होगी तो जो भी भक्त लोग हैं जो भगवान की पूजा करते हैं, उन्होंने अपनी भगवान की मूर्तियां पोटली में बांधकर कहीं रख देनी चाहिए और भगवान की भक्ति में जो समय हम बर्बाद करते हैं वो सारा का सारा समय दरिद्रता nirmulan के लिए खर्च करना चाहिए। ये स्वामी विवेकानंद कहते थे।